आयूर्वेद समाधान को आप लोग आजी सब्सक्राइब कीजिए बेल आइकन को प्रेस कीजिए जिसे नोटिफिकेशन आपको मिल सकें दोस्तों बचपन से हम सभी ये सुनते आए हैं कि दूद पीना स्वास्त के लिए बेहतर और फायदेमंद होता है दूद में बिटामिन A, बिटामिन K और बिटामिन B12 होता है थाइमीन और निकोटेनिक एसिट, मिनरल जैसे केलशियम, फासपोरस, सोडियम और पोटेशियम पाये जाते हैं जो हड़ियों के लिए बहुत फायदेमंद होते हैं और इससे हमें ताकत मिलती है ये बात तो लगवग हम सभी जानते हैं कि दूद कब पीना चाहिए, यानि दूद पीने का सही समय क्या है दोस्तो ये बात तो लगवग हम सभी जानते हैं कि दूद पीना स्वास्त के लिए बेहतर होता है लेकिन ये कोई नहीं जानता कि दूद कब पीना चाहिए, दूद पीने का सही समय क्या है इस बात को लेकर हराम इंसान के मन में संशे होता है रात को दूद का सेवन करने वालों के मन में भी ये संशे होता है कि रात को दूद पीना फाइदे मंद है या नुकसान दाए हलाकि अगर दूद का सेवन दिन में किया जाए तो ये हमें दिन भर इनरजी देता है और रात में किया जाए तो ये दिमाग को शांत और अनिद्रा को दूर करता है अगर आपको ये भी शंचे है तो हम आपको बता देते हैं दूद पीने का सही समय क्या है तो आयरुवेद में रात को दूद पीने को प्राथ मिक्ता दी जाती है अलग-अलग समय पर दूद पीने के अलग-अलग असर आयरुवेद में देखे जाते हैं अब सुभे की बात करते हैं, पचाने में भारी होने के कारण सुभे दूद पीने से मना किया जाता है। दोपेर की बात करते हैं, दोपेर के समय दूद पीना बुजर्गों के लिए फायदे मन्द होता है क्योंकि इसे बुजर्गों को ताकत मिलती है। शाम की बात कर लेते हैं शाम के समय दूद पीना आखों के लिए बहुत अच्छा होता है बात करेंगे रात की रात को दूद पीना सबसे अच्छा माना जाता है क्योंकि इसे शरीर की ठकान मिड़ती है और नींद अच्छी तरह आती है अब हम जानते हैं रात को दूद पीने में मदद करता है साथ ही केलशियम स्याम को कम गतिविदी स्तर के कारण बेहतर तरीके से अफसोशित हो जाता है दूद में प्रोटीन होता है जो मासपेशियों के विकास के लिए बहुत लापदाइक होता है दोस्तों आप दूद तो पीते हैं लेकिन कुछ बातों का आप ख्याल जरूर रखिए क्योंकि ये हमारा आयुर्वेद कहता है कमजोर पाचन, कुछ तवचा समंधी समस्याओं, खांसी, हर वक्त पेट खराब और पेट में कीडे जैसी समस्याओं से परिशान लोगों को दूद पीने के सेवन से बचना चाहिए दूद को कभी भी भोजन के साथ नहीं पीना चाहिए क्योंकि ये जल्द हजम नहीं हो पाता, इसे हमेशा अलग से गरम करके पीना चाहिए, दूद को ठंडा, ज्यादा और अनुपिक्त खाद पदार्तों के साथ लेने से ये सिहत को नुकसान पहुचा देता है, आयुर्वे जीने के बाद सो जाने से कोई पदार्त पेट में नहीं जाता, दूद आसानी से पज जाता है और फायदा करता है, ये रही आज दूद की बात और ऐसे ही वीडियो लेकर हम फिर आजर होंगे, दोस्तों आयुर्वेद समाधान जीवन जीने की एक पद्दती है, जिसमें ब जो